सो हेलो व्हाट्सअप कैसे हैं आप सब? सो फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल कई बार आजकल मेरे पास बच्चों का आ रहा है क्योंकि अब ये समय वैसा आ गया कि अप्रैल स्टार्ट होने वाला है और एग्ज़ाम्स बस अब जल्दी शुरू हो जाएँगे चालीस दिन के बाद। तो कंसिस्टेंसी में काफ़ी इशू आ रहा है बच्चों को और वो कहते हैं कि यार हमसे ना पढ़ा नहीं जा रहा, मन नहीं कर रहा पढ़ने का। हाँ तो मैं आपको देखो सिंपल सी बात एक कहना चाहूँगा कि अगर आप पढ़ोगे नहीं तो क्या करोगे? एक बार ना अपने आप से सवाल पूछ लिया करो। जब भी आपका पढ़ने का मन ना करे, आपको लगे यार मेरे से नहीं पढ़ा जा रहा, मैं क्या करूँ, छोड़ूं व्हाट क्योंकि कई बार होता है ना इरिटेशन हो जाती है, पढ़ पढ़ के, पढ़ पढ़ के थक गए। तो एक बात बताओ, करोगे क्या? क्या कोई और ऑप्शन है? क्या इसके बाद जब आप सीए बन जाओगे तो उसके बाद फिर आप जॉब करोगे? तो ऐसे तो आप जॉब में भी बोलोगे यार रोज एक ही जॉब में जाना पड़ता है, वही काम करना पड़ता है। बिज़नेस करोगे तो फिर उसमें बोलोगे बिज़नेस करना पड़ता है, वही सेम बिज़नेस कर रहे हैं। तो हर चीज़ में आपको तो मोनोटनी तो लगेगी लगेगी। अब आप किसी एक्टर से पूछोगे तो वो भी ये कहेगा रोज जाते फ़िल्म के लिए, वही डायलॉग होते, वही बोल बोल के करने पड़ते हैं। अब आप कहोगे, सर एक्टर को तो हीरोइन भी मिलती है। <laughs> तो ये बात ना बोल के आप ये नहीं सोच रहे, काम तो वही रहेगा, बट अगर हम उस काम को खुद के लिए इंटरेस्टिंग बना ले तो कैसा होगा? एग्ज़ाम्पल अगर आज मैं पढ़ रहा हूँ और मैंने प्लान कर रखा है कि मुझे चार दिन में एक सब्जेक्ट खत्म करना है so why not I break it down into four parts and वो जो आज के मेरे टारगेट्स हैं उनको अचीव करता जाऊँ और उससे मोटिवेटेड फील करूँ, उससे अच्छा फील करूँ कि हाँ at the end of the day मेरे वो टारगेट्स अचीव हो गए, now I am getting the energy कि कल का दिन भी मुझे उस हाई नोट पे शुरू करना है। ये मैंने आपको एक सीक्रेट बताया जो रैंकर्स का सीक्रेट होता है, उन बच्चों का सीक्रेट होता है जो क्लियर कर जाते हैं, जो कंसिस्टेंटली पढ़ते हैं। बस एक छोटा सा वादा मुझे अभी आप कर दो कि आप भी इसको फॉलो करोगे, खुशी से पढ़ोगे, क्योंकि खुशी से पढ़ेंगे तभी आगे बढ़ेंगे। इस तरह की और मोटिवेशन के लिए और खुश रहने के लिए, आगे बढ़ने के लिए do subscribe the channel. Video अच्छी लगी हो तो give it a thumbs up, because इससे आपको भी पॉजिटिव फील आती है, मुझे भी अच्छा लगता है कि आपको मेरी बात समझ आई। एंड यस, एक कमिटमेंट जरूर कर देना कि नाउ फ्रॉम टुडे ऑनवर्ड्स आप अच्छे से प्लान करेंगे, प्लान्स को एग्जीक्यूट करेंगे एंड यस, खुशी से पढ़ेंगे तभी आगे बढ़ेंगे। Have a great time ahead.